हाई अबरिवन स्वागत है आपका मेरे चैनल में आज हम देखेंगे एक और हेयर पैक जैसा कि हम अल्रीडी दो हेयर पैक देख चुके हैं जिसमें एक था फुल हेर केर प्रोसेस और दूसरा था जिसके हमारे بالों की हेर क्रोथ होगी और इस लिवा उर ग्रे हेर है तो वह ब्लेक हो जाएंगे आप मेरा चैनल सब्स्क्राइब कीजिए जिससे आपको मेरे वीडियो जलदी से मिलें अब हम देखते हैं इसके लिए मैंने लिये हैं एक, अंडा, कर्ड, दही, कैस्टर ओयल, अरंडी का तेल और अलोवेरा जैल सबसे पहले मैं बात करती हूँ एक की जिसमें होते हैं फैटी एसेट्स, प्रोटीन, विटामिन A, E, और D जो कि हमारे बालों के लिए बहुत ही बेनिफिशल है सबसे पहले मैं ये डालती हूँ बाल में एक बहुत ही अच्छा हेर बूस्टर है इससे हमारे बाल हेल्थी होते हैं, शाइनी होते हैं, स्ट्रॉंग होते हैं अब हम नेक्स्ट लेंगे ऐलोवेरा जैल मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने ऐलोवेरा जैल के सारे फेस पैक बताये थे और मैंने हम फ्रैस अलोवेरा जैल कैसे ले सकते हैं प्लांट से वह भी बताया था अब हम लेंगे कैस्टर आइल अरंडी का तेल अलोवेरा जैल में होते हैं एमिनो एसेड और प्रोटीन और कैस्टर आइल में भी होते हैं फैटी एसेड और विटामिन ए कि हमारा हेर फॉल दूर होता है स्मूथ हेर हमें मिलते हैं फ्रीजी हेर हमारे जाहते हैं फ्रीजी हेर स्मूथужд हो जाते हैं दोनौ हमारे बालों के लिए बहुत ही बैनि फीशल है अब हम इन तीनों को मिला लेंगे हमें इने अच्छे से मिलाना है अब इसका प्रड़ को अच्छा का आए कि अब इसका फाइन पेस्ट बन गया है अब मैं इसमें डालूंगी दही जिसमें होता है लेक्टिक एसिड ये है एक नैचरल मॉस्चराइजर जिससे हमारे बाल होते हैं घने स्मूध सिल्की इसको भी मैं अच्छे से मिला लूंगी अब हमारा हेयर पैक क्रेड़ी है अब हमें लगाना है ऐसे बालों पर आप आप इसे बालों पर लगा के अच्छे से मसाज कर लो आपको उपर से लेके नीचे तक पूरे बाल को हेयर पैक से कवर करना है तो इसे हम उपर से नीचे तक पूरे बालों पर लगा लेंगे और हेयर पैक से सारे बालों को कवर कर लेंगे सिर्षा कर लो कर दम गालों को सो मैंने 25 मिनिट्स लगाने के बाद अपने बाल वास कर लिये हैं और सैंपू कर लिया है आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो अच्छा लगा हो मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको मेरे वीडियो जल्दी से मिलें बाबाई झाल कर लो जो जो झाल झाल